हीरपुर नाम के राज्य में हरिचंद्र नाम का राजा राज करता था। उसके राज्य में सुख शांति थी। वह बड़ा ही दयालु और प्रजा पर रहम करने वाला था, मगर उसमें एक बुराई थी, वह किसी भी काली लड़की को पसंद नहीं करता था। वह कहता कि अगर काली लड़की होगी तो संतान भी काली होगी, जिससे वंश में काले लोग ही होंगे। उसकी पत्नी गर्भवती थी। एक दिन राजा ने अपनी पत्नी से कहा,
रानी जी, आप दरबार में मत आया कीजिए, आप गर्भवती हैं, आपको आराम की जरूरत है।
महाराज, अगर मैंने किसी लड़की को जन्म दिया तो आप क्या करेंगे?
रानी जी, लड़की हो या लड़का, हमारी पहली संतान होगी, जो भी होगा हमें मंजूर है। आप चिंता क्यों करती है? हाँ, मगर लड़की हो तो सुंदर होनी चाहिए, कहीं काली न हो। आप तो जानती है हमें काली लड़कियां अच्छी नहीं लगती।
रानी मन ही मन भगवान से प्रार्थना कर रही होती है, हे भगवान, तुम मुझे लड़का या लड़की कुछ भी देना, मगर देना सुंदर। आप तो जानते ही हैं महाराज को, मगर नीति को तो कुछ और ही मंजूर था। रानी के दो बच्चे होते हैं, एक लड़का और एक लड़की। लड़का तो सुंदर होता है, मगर लड़की काली होती है। राजा को एक नौकरानी जाकर बताती है। राजा रानी के पास पहुंचता है तो देखता है रानी का पुत्र तो बहुत सुंदर है, मगर पुत्री काले रंग की है। वह रानी से कहता है,
महारानी जी, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि अगर हमारी बेटी काली हुई तो हम उसे अपने पास नहीं रखेंगे।
महाराज, ऐसा न कहिए, ये दोनों मेरी दोनों आंख है, क्या कोई अपनी एक आंख अलग कर सकता है?
महारानी जी, हम हंसी का पात्र नहीं बनना चाहते हैं। हमारे देशवासी क्या सोचेंगे? महाराज का न्याय हमारे लिए कुछ और अपने लिए कुछ और है। आपको इस कन्या का त्याग तो करना ही होगा।
राजा सैनिक के हाथों कन्या को एक टोकरी में डालकर नदी में डलवा देता है। नदी के किनारे एक साधु तपस्या कर रहा होता है। वह कन्या को देखकर कहता है,
कौन निर्दयी है जिसने इस कन्या को इस तरह नदी में बहा दिया है? फिर ध्यान लगाता है तो कहता है, राजन, समय आने पर ये कन्या ही तेरे काम आएगी।
वह कन्या को ले जाकर अपनी पत्नी को देता है और कहता है,
ये किसी की अमानत है, इसका अच्छी प्रकार से पालन पोषण करना।
समय गुजरता है, कन्या बड़ी होने लगती है। कन्या थी तो काली, मगर दिखने में बहुत सुंदर और बहुत बहादुर थी। उसकी दोस्ती जंगल के कुछ जानवरों से हो जाती है, जो उसको पसंद करने लगते हैं। वह उनके साथ खेला करती है।
अब राजकुमार भी बड़ा होने लगता है। हरिचंद्र ने उसका नाम रूपवान रखा होता है। वह बहुत जिद्दी किस्म का था, हमेशा अपनी मनमानी करता। जब वह और बड़ा होता है तो उसका दोस्त मंत्री का एक बेटा बन जाता है, वह भी उसी की तरह होता है एक। वह रूपवान से कहता है,
यार तुम ये कुर्सी देख रहे हो, मेरा मन करता है इस पर मैं तुम्हें देखूं। अब तुम्हारे पिता की उम्र हो गई है, अब तुम्हें राजा होना चाहिए।
यार देवदत्त, क्या ऐसा हो सकता है?
हाँ क्यों नहीं, अगर तुम मेरी बात मानो तो ऐसा भी हो सकता है। तुम एक काम करो, अपने माता पिता को कहीं भेज दो, फिर उन्हें अपने सैनिक भेजकर अपने रास्ते से हटा दो। उसके बाद तुम राजा और मैं तुम्हारा मंत्री।
ठीक है, इस कुर्सी पे तो मेरी पहले से ही नजर है। मैं कुछ करता हूँ, अपने कुछ सैनिक इकट्ठा करता हूँ जो मेरे विश्वास पात्र हो। रूपवान सोचता है, देवदत्त मेरा मित्र है और वो मेरा भला ही चाहता है, क्यों न कुछ करके पिता को रास्ते से हटा दिया जाए। वह अगले दिन अपने पिता से कहता है, पिताजी आप दिन रात अपनी प्रजा के लिए काम करते रहते हैं, आप थोड़ा भी आराम नहीं करते। मेरे ख्याल से आपको आराम करना चाहिए, आप कुछ दिनों के लिए कहीं घूम आइए।
तभी रानी कहती है, रूपवान सही कह रहा है, आपको कुछ दिनों के लिए राजपाट रूपवान को सौंप कर कहीं घूमने जाना चाहिए। आने के बाद राजपाट भी संभाल लेना।
ठीक है, अगर तुम लोग चाहते हो कि मैं कुछ दिनों के लिए राज्य के कार्य से आराम करूं, तो हमारे पड़ोस के राजा के यहाँ एक शादी है, तो हम लोग उस शादी में शामिल हो आते हैं। वहाँ हम उनकी लड़की को भी रूपवान के लिए देख लेंगे, अगर पसंद आ गई तो रिश्ता भी पक्का कर देंगे।
दोनों दोस्त के यहाँ निकल जाते हैं। रास्ते में रात हो जाती है तो वह वहीं एक टेंट लगाकर आराम करने लगते हैं। सिपाही आपस में बात करते हैं।
दिनों मौका अच्छा है, दोनों सो रहे हैं, यह समय ठीक है, दोनों को मार देते हैं, फिर राजकुमार रूपवान से अपना इनाम ले लेंगे।
ठीक है रामू, तुम ठीक कह रहे हो, चलो जल्दी करो।
वो दोनों बात ही कर रहे होते हैं, तभी वह पर अनुराधा आ जाती है। वह उनसे कहती है,
कौन हो तुम और यहाँ इतनी रात को क्या कर रहे हो?
वह जवाब देते इससे पहले ही अनुराधा का दोस्त भालू वहां आ जाता है। उसे देखकर वह दोनों वहां से भाग जाते हैं।
अरे तुम क्यों आ गए? तुम्हें देखकर वो लोग भाग गए, अब तुम जाओ।
महाराज वहां आकर पूछते हैं,
तुम कौन हो और मेरे सिपाही कहाँ है?
तभी साधु महाराज की आवाज आती है।
राजन मैं बताता हूँ ये लड़की कौन है। ये वो लड़की है जिसे काला होने के कारण तुमने इसे नदी में बहा दिया था। वह तो इसका नसीब अच्छा था जो मेरे नजर इस पर पड़ गई और मैंने इसे बचा लिया और आज इसने तुम्हारी जान बचाई। तुम्हारे बेटे ने तुम्हें मारने के लिए सिपाही भेजे थे, अगर ये न होती तो तुम कब के मर गए होते। राजन काला गोरा कुछ नहीं होता, इंसान अच्छा होना चाहिए।
राजा महल पहुंचकर बेटे को कारागार में डलवा देता है और बेटी को सिंहासन में बिठाकर पत्नी के साथ तपस्या करने को चला जाता है।